हम पहुंच गए हैं साई बाबा की नगरी सीड़ी और यहां पर सबसे पहले में आपको नजारा दिखाओ कितना खुबसूरत नजारा है और इस खुबसूरत नजारे के साथ हमारे जाथ खुद मौझूद है रिल लाइफ में साई बाबा का कारेक्टर प्ले करने वाले मतलब अंदवे था तब शीर्डी जाना है मंदिर जाना है वह एक्साइटमेंट हो था ही लेकिन यहांने के बाद यह पूरा माहौल देखने के बाद कुछ अलग सा लग रहा है कुछ मतलब एक थोड़ी सी एक क्या कहूं कुछ सुकता है थोड़ी सी एक बहुत ही इगर ने शब्द एक्जैक्ली में मुझे पता नहीं में क्या उसे कहूं एक फीलिंग को लेकिन एक ऐसा कुछ लग रहा है कि यह कब से यह जो चाहता था अब वो घड़ी बहुत ही नजदीक आ गई है अब इंतजार करना बहुत मुश्किल हो गया ऐसा कुछ एक हो गया है क्यूंकि कि मेरे लिए एक तो दो बात हैं श्रीडी में बहुत सालों के बाद आया हूं और ये क्यारेक्टर निभान ने को जब मैंने शुरूर किया दो साल पहले उसके बाद तो पहली बार आया हूं तो इसके लिए यह एक्साइट्मेंट जो है वो डबल है मेरे लिए साधी सैकड पहले हैं तो जुंचे अजए बाद भी आलाओं नहीं है उसके बाद भी आप लोगों को बख दे रहे थे क्या कुछ कहेंगे इतना प्यार देखकर कि कि देखिए कि किसी भी अभी नेता के लिए लोगों का प्यार बहुत ही जरूरी होता है कि अगर वो चाहेंगे या वो हमें देखेंगे तो हम हैं मतलब हमारे लिए हमारे दर्शक ही सबसे महत्वपूर्ण होते हैं सबसे important होते हैं तो naturally दर्शकों के साथ या लोगों के साथ जुटने में मुझे हमेशा आनंद आता है लेकिन जैसा कि आपने कहा कि हम shady में हैं traffic हो या security की वज़े से हो यह इतनी भीड actually allowed नहीं है लेकिन उसके बाद भी लोग भी यह सब जानते हैं हम भी जानते हैं यहां की पुलिस जो हो भी हम से cooperate करें वो भी जानते हैं तो बस मेरी कोशिश यह है कि यह लोगों का जो प्यार है वो अगर एक इखाद फोटो देने से या उनके साथ कुछ चंशब बोलने से वह अगर उनको खुशी मिलती है उनको अच्छा लगता है तो मेरे ख्याल से मुझे करने में कोई आपत्ती नहीं होनी चाहिए तो जितना हो सके मैं करने कोशिश करता हूँ साथी हजार एपिसोड पूरे हो गए है बड़ा अभी प्यार दिया जाता है रिपीट मोड पर लोग देखते हैं और अब एक नए चैप्टर की वी शुरुवात हो रही जिसका हमने प्रोमो देखा क्या कुछ कहेंगे काफी खुबसूरत प्रोमो है और एक नई जरनी खाया गया हो यह जो अभी देखिए यह हमारा धारावाइक है तो हम इसमें कुछ-कुछ कलपनाएं भी या मतलब फिक्शन हम जिसे कहते हैं इसका भी आधार लेते हैं लेकिन हाँ इस कहानी के बारे में एक चिसमें आपको जरू कह सकता हूं कि यह कहानी सच्चाई के बहुत ही क्वाइट होंगे ज्यादा बात नहीं करते होंगे ऐसे कई प्रश्ण जैसे आपके मन में हैं मेरे भी मन में पहले थे लेकिन यह कहानी इस कहानी को पढ़ने के बाद एक कहानी हम शूट कर रहे हैं शूटिंग के बाद मैं यह कह सकता हूं कि इस कहानी में इस कहा थी अनुखा मिलाव आप इस कहाने में देख पाएंगे लास्ट ली क्या कहेंगे जौब के दर्शक हैं जौब के फैंस हैं उन्हें क्या कुछ कहना चाहेंगे जी पहले तो यह कि अब बिग बिग थैंक्यू आपका तहदिल से शुक्रिया क्यूंकि किसी भी शो के 1000 सब्सकी सब्सक्राइब करेंगे तो हम तो आपको प्रदे पेज्ड और पृष्ट को कृष्ट लिया और प्रोजेक को शुदाने के लिए उसमें और एक चीज्व आड़ होती है और वह है आप लोग आप लोग दरशक का प्यार आपका प्यार आपको कि सरहाते हैं आप जो जो है हमें चार सालों तक बिलता आ रहा इसके लिए ही मतलब यही कारण है कि यह सफरम आतेकर पा रहे हैं इस मुकाम तक पहुंच गया हैं तो आपका प्यार बस यूही परकरा रखिए ताकि यह सफर यूही ऐसा ही चलता रहे ओम साहिरा मुझ हमसे बात करने के लिए उमीद अग मुंबाइब तक मुंबाइब